अगली खबर चुनाव परचार छोड़कर सोनिया से मिली है कुमारी सैलजा दिल्ली में सोनिया गांधी से कुमारी सैलजा की मुलाकात हुई है हरियाना में आज चुनाव परचार का अंतिम दिन है लेकिन चुनाव परचार छोड़कर कुमारी सेलजा सोनिया गांधी से मिली है मुलाकात का क्या मतलब समस्ते हैं अपने सयोगी हमारे साथ जैनेंद्र मौचूद है जैनेंद्र क्यों हुई है ये मुलाकात वो भी परचार वाले दिन परचार ना करके ये मेल मुलाकात वाकरी बहुत दल्चस्प ये बैठक हुई है अखलेश हलाकि बैठक सोनिया गांधी और शैलजा के बीच हुई है तो बैठक के डीटेल सामने नहीं आपाई है कि आखिर किस वज़े से सैलजा ने ये मुलाकात की है सैलजा ने मीडिया से बात नहीं की लेकिन आज चुनाव परचार का आखरी दिन है जैसा आब बता रहे तमाम जो बड़े नेता हैं कॉंग्रस के प्रदेश के राश्टिये वो आज परचार में है राहुन गांधी की कि दो सबाएं हैं लेकिन इन सब के बीच चुनाव परचार के आखरी दिन सैलजा का दस जनफक्त पहुंचकर सोनिया गांधी से मिलना बहुत एहम है क्योंकि पूरे चुनाव के दौरान हर्याना में हमने देखा कि हमारी सैलजा की जो नाराज़दी है ठिकट डिकट डिस् इसी लाइट में इसी रोश्णी में इस मुलाकात को देखना होगा अलगी इसकी डीटेल जो है पैटक में सोनिया गांधी और सैलजा की मुलाकात हुई है हर्याना में आज चुनाव परचार का अंतिम दिन है लेकिन चुनाव परचार छोड़कर कुमारी सैलजा सोनिया गा हमारे साथ जैनेंद्र मौचूद है, जैनेंद्र क्यों हुई है ये मुलाकात, वह भी परचार वाले दिन परचार ना करके ये मेल मुलाकात? इस ये मुलाकात को देखना होगा, अलकि इसकी डीटेल जो है, बैटक में सोनिया गांधी और सहल्जा की विच्किया बात हुई, इसकी डीटेल सामने नहीं यहीं, लेकिन यह मुलाकात अपने आप में बेहत एहम है। अलकि बैटक में सोनिया गांधी और सहल्जा के बीच हुई है, बैटक में सोनिया गांधी और सहल्जा के बीच हुई है। बहुत एहम है क्योंकि पूरे चुनाओ के दौरान हर्याना में हमने देखा, इसमारी सहल्जा की जो नाराज़्दी है, अपनी बेक्षा का, खुद टिकट ना मिलने का, वो एक केंद्रिये बना रहा चर्चा का, बीजेपी ने भी इसको लेकर पांग्रेस को फेरा, और माउपस के लगाता है, यह समाल पूछे जाते रहे हुटा और सहल्जा के बीच जो खाई है, तो इसी इसी लाइट में, इसी रोशनी में इस मुलाकात को देखना होगा, अलकि इसकी डीटेल जो है, बैटेक में सुरिया गादी और सहल्जा के बात हुई, इसकी डीटेल तामने नहीं यहीं, लेकिन यह मुलाकात अप्रेया पे बेहत एहम है, चल्ली ठीक है, जनेंदर आप नजर बना करके,